तो आज हम पढ़ने वाले हैं File Menu का एक और ऑप्शन जिसका नाम है Import. और Import के अंदर हम तीन ऑप्शन कवर करने वाले हैं आज। पहला है Video Frames टू लेयर, दूसरा है Notes और तीसरा है WIA Support. इन तीनों को हम प्रैक्टिकली यूज करके देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस आइए देखते हैं पहला ऑप्शन। तो पहला ऑप्शन है Import के अंदर Video Frames टू लेयर। देखिए यहां पर इसके नाम से ही पता चल रहा है Video Frames, यानी वीडियो के अंदर से जो फ्रेम्स होते हैं वीडियो के वो लेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहां पर हमें एक वीडियो चाहिए। देखिए मैंने यहां पर किड्स प्ले नाम से एम पी फोर ये वीडियो ली हुई है। ये दो सेकंड की वीडियो है। आपको ये ध्यान रखना है कि ड्यूरेशन कम होनी चाहिए वीडियो की। अगर वीडियो की ड्यूरेशन ज्यादा होगी तो ये Import करने में टाइम लगाएगा, यानी हैंग करेगा सिस्टम। तो मैंने ये दो सेकंड की वीडियो यहां पर ली हुई है। मैं इस पर डबल क्लिक करता हूं। देखिए तो देखिए यहां पर Import का ऑप्शन आ गया। अब देखिए यहां पर रेंज टू Import, Import करने के लिए कितनी रेंज, यानी कौन सी रेंज आपको चाहिए, फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड, यानी सारी वीडियो चाहिए बिगिनिंग से एंड तक। तो देखो ये मैंने दो सेकंड की तो है ही मेरी वीडियो। देखिए मैं प्ले करके दिखाता हूं। देखो ये देखो दो सेकंड की वीडियो है, दो सेकंड से भी कम की है, डेढ़ सेकंड की वीडियो है। तो देखिए ये पूरी वीडियो मैंने इतनी ली हुई है। अगर आपको इससे भी कम चाहिए तो आप इसको यहां से ऐसे पीछे ड्रैग कर सकते हैं। तो देखिए सेलेक्टेड रेंज आ जाएगी। देखो यहां पर ये आगे देखो सेलेक्टेड रेंज ओनली, या यहां पर आप क्लिक भी कर सकते हैं यहां पर सेलेक्टेड रेंज पर, और फिर इसको आप बता सकते हैं, या फिर आप इसको जैसे ही पीछे करेंगे या इधर से आगे करेंगे ऐसे, तो ये सेलेक्टेड रेंज ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। मतलब कितनी आपको चाहिए। देखो ये इन पॉइंट है और ये देखो आउट पॉइंट है, इतनी चाहिए या पूरी चाहिए। तो देखो ये तो वैसे ही एक डेढ़ सेकंड की वीडियो है, तो मैं पूरी ले लेता हूं फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड, यानी सारी वीडियो ले लेता हूं। और देखो यहां पर आता है लिमिट टू एवरी। देखो ये लिमिट टू एवरी क्या है कि कौन से नंबर का फ्रेम, यानी सेकंड नंबर का फ्रेम चाहिए, एक एक फ्रेम छोड़ के दूसरा फ्रेम, एक फ्रेम फिर तीसरा छोड़ के चौथा फ्रेम, मतलब सेकंड नंबर का फ्रेम हमें Import करना है या उससे भी कम का। तो देखिए मैं यहां पर फिफ्थ नंबर फ्रेम कर देता हूं। फिफ्थ नंबर का मतलब हो गया कि बीच में चार फ्रेम छोड़कर पांचवें नंबर का फ्रेम Import हो। जैसे कि अगर बीस फ्रेम है तो सिर्फ चार फ्रेम ही Import हो, ठीक है। तो मैं यहां पर फिफ्थ नंबर का फ्रेम Import कर रहा हूं। ये इसलिए करते हैं क्योंकि वीडियो में एक सेकंड की वीडियो में कम से कम 25 फ्रेम होते हैं। 25 फ्रेम एफपीएस, यानी पर सेकंड फ्रेम, एक सेकंड की वीडियो में 25 फोटो मान लीजिए, फोटो होते हैं, फ्रेम होते हैं। तो वही फ्रेम्स को हम लिमिट में कन्वर्ट कर रहे हैं कि एक सेकंड की अगर वीडियो है तो चार या पांच फ्रेम उसके उठा ले बीच बीच में से, ठीक है। अब देखिए ये मेक फ्रेम एनिमेशन, अगर आप उस फ्रेम का एनिमेशन में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसको, तो मैं भी इसको एनिमेशन में कन्वर्ट नहीं कर रहा, इसको ऐसे ही रहने देता हूं और मैं इसको ओके करता हूं। जैसे ही मैं इसको ओके करूंगा तो देखिए ये जो है ना, देखो यहां पर Import हो गई फाइल। देखो फर्स्ट लेयर, सेकंड, थर्ड, देखो कितनी लेयर्स आ गई होंगी। देखो यहां पर नौ लेयर आ गई, यानी नौ फ्रेम जो थे वो लेयर्स में कन्वर्ट हो गए। तो देखो ये अलग अलग, देखो यहां पर इसको बंद करके देखें, देखो देख रहे हैं आप, ये देखो ये ये नौ फ्रेम में कन्वर्ट हो गई जो वीडियो थी आपकी, इस तरह से। तो अभी क्या है, देखो ये Layers तो बना ली, लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि इसको कहाँ यूज करेंगे, इसको क्यों हम लेंगे। तो देखो किसी वीडियो का अगर कोलाज बनाना हो या कोई वीडियो में से कहीं कहीं से फ्रेम्स निकालने हो, फोटो निकालने हो, तो इसको यूज कर सकते हैं। मैं इसका छोटा सा कोलाज आपको बनाकर दिखा देता हूँ। और चलिए मैं इसको कंट्रोल जीरो दबाकर पहले तो इसका साइज पूरा कर लेता हूँ। अब मैं चलता हूँ सबसे ऊपर, देखते हैं कि कौन सा फोटो मुझे चाहिए। देखो अभी क्या है, देखो ये वाला, ये फोटो मुझे चाहिए, ये वाला। तो मैं यहाँ पर देखो इसको यहाँ से सेलेक्ट करता हूँ, देखो ऐसे, और सेलेक्ट करके देखो इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको जो है कंट्रोल जे दबाकर मैंने, अब ये मेरे पास एक फ्रेम हो गया। अब अगला देखते हैं, इसको रहने देते हैं, ये वाला फ्रेम ले लेते हैं। अब अब देखो इसमें हम यहाँ पे सेलेक्ट कर और फिर मैं इसको कंट्रोल जे दबाकर यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ये वाला। अब मैं इसका फिर से एक सिलेक्शन बनाता हूँ, देखिए, और इसको फिर से मैं यहाँ पे कंट्रोल जे प्रेस करता हूँ और देखिए ये जो है, अब मैं इसको क्रॉप कर दे रहा हूँ। तो देखिए तीन फोटो का छोटा सा कोलाज, छोटा सा एग्जाम्पल मैंने आपको बना के दिखाया है। आप इसमें बहुत तरह के अलग अलग तरह के कोलाज बना सकते हैं, अलग अलग तरह के एग्जाम्पल्स तैयार कर सकते हैं किसी वीडियो से फ्रेम लेकर। तो चलिए अब मैं आपको आगे वीडियो से फ्रेम एनिमेशन और उसके बाद जिफ कैसे बनाते हैं, जिफ फाइल कैसे बनाते हैं, ये और करके दिखाता हूँ। तो देखिए इसको हम क्लोज कर देते हैं और क्लोज करने के बाद फिर से हम Import करते हैं। यहाँ पर देखिए Import, और अब की बार फिर से वही ऑप्शन लेते हैं और यहाँ पर हम क्या करते हैं, देखिए ये मैं फिर से बिगिनिंग फ्रॉम एंड ले लिया मैंने। तो लिमिट मैंने बता दी यहाँ पर एवरी थ्री फ्रेम जो है वो यहाँ पर ले ले, मतलब हम थोड़ा सा ज्यादा यहाँ पर चाह रहे हैं। और अब की बार हम कर रहे हैं मेक फ्रेम एनिमेशन, ये हम बना देते हैं मेक फ्रेम एनिमेशन और इसको ओके करते हैं। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पर क्या होता है, देखो ये Layers तो बन के आई, देखो लेयर यहाँ पर बनी है फिफ्टीन Layers बनी है और फिफ्टीन लेयर मैं इसको कंट्रोल जीरो दबाकर बड़ा करता हूँ। तो अब देखिए जान लेते हैं कि एनिमेशन कहाँ बना होगा। तो एनिमेशन के लिए हम विंडो में चलते हैं और देखो यहाँ पर टाइमलाइन ऑन करते हैं। जैसे ही हम टाइमलाइन ऑन करते हैं देखिए नीचे यहाँ पर फ्रेम्स बने हुए आ जाते हैं। देखो 15 फ्रेम देखो यहाँ पर बने हुए आ गए, वन से लेके 15 तक। अब देखिए ये जो नीचे टाइमलाइन है इसको देखकर आप कंफ्यूज मत होना। इसके लिए जब मैं एनिमेशन करवाऊंगा, टाइमलाइन करवाऊंगा, तो इसको पूरी अच्छी तरह से आपको समझाऊंगा कि ये किस तरह से काम करता है, इसमें एनिमेशन कैसे बनता है और इसके अंदर ये अलग अलग तरह के जो ऑप्शंस दिए हैं ये कैसे काम करते हैं। अभी सिर्फ जो सिंपल वहां से Import हुआ एनिमेशन वो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ से प्ले करके दिखाता हूँ। देखो जैसे ही प्ले करूंगा देखो ये एनिमेशन यहाँ पर देखो प्ले हो रहा है। अब देखो क्या करते हैं, इस एनिमेशन को जो प्ले हो रहा है ये तो पूरी इमेज प्ले हो रही है, मैं इसको क्रॉप कर लेता हूं और क्रॉप करके देखिए यहां से मैं इसको इतना क्रॉप कर लेता हूं। अब देखो यहां पर इसका एनिमेशन हो गया। अब ये एनिमेशन हो तो गया, इसकी जिफ कैसे बनाएंगे, यानी वीडियो नहीं बनानी हमने, जिफ एनिमेशन बनाना है, जिफ फाइल बनानी है जिसको हम अपनी वेबसाइट में लगा सकते हैं या कहीं पर भी किसी को आ, अपने सोशल मीडिया पे शेयर भी कर सकते हैं जिफ एनिमेशन को। तो देखिए वो हम किस तरह से एक्सपोर्ट करेंगे वो भी देख लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर चलते हैं फाइल में, और फाइल में जाने के बाद यहाँ पर एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट के बाद देखो यहाँ पर मिलता है सेव फॉर वेब लिगेसी, हमने इसको ओके कर दिया। तो देखो यहाँ पर इसको प्ले करके देख सकते हैं, देखो ये एनिमेशन प्ले हो रहा है। अब हम इसकी फाइल बनाते हैं जिफ, यानी एक्सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम सेव करते हैं।
सेव करने के बाद देखो ये इमेज ओनली, तो डेमो फोल्डर के अंदर देखिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्लेइंग किड्स, प्लेइंग किड्स, और मैं इसको सेव कर रहा हूँ। सेव करने के बाद देखिए ये फाइल जो है एक्सपोर्ट हो जाएगी, सेव हो जाएगी जिफ में। देखो सेव हो गई। अब देखो मैं इसको मिनिमाइज कर रहा हूँ और देखिए मिनिमाइज करने के बाद डेमो फोल्डर के अंदर चलते हैं और देखो यहाँ पर हमें मिल जाता है, देखो यहाँ पर प्लेइंग किड्स नाम से जिफ फाइल मिल गई। देखो हम इसको डबल क्लिक करते हैं और इसको खोलते हैं तो देखो ये हमारी जिफ फाइल देखो प्ले हो रही है, देख रहे हैं, देखो इस तरह से प्ले हो रही है जिफ फाइल। तो ये लगातार प्ले होती रहेगी। अब ये बहुत फास्ट प्ले हो रही है तो इसके लिए हम वहां पर टाइमिंग सेट कर सकते थे। इसके बारे में पूरी टाइमिंग सेट करना और स्लो करना, फास्ट करना, ये सारी चीजें जो है मैं आपको फिर कभी बताऊंगा जब आप उसको टाइमलाइन को करवाऊंगा, ठीक है। अब हम अगला ऑप्शन देखते हैं। तो चलिए इसको मैं क्लोज कर रहा हूं और फोटोशॉप खोल लेता हूं। देखिए यहाँ पर मैंने फोटोशॉप खोल ली। अब मैं इसको टाइमलाइन को क्लोज कर रहा हूं और इसको भी क्लोज कर दे रहा हूं, ठीक है। अब हम देखिए यहाँ पर चलते हैं, अगला ऑप्शन है देखो यहाँ पर नोट्स। अब देखिए नोट्स क्या होता है, नोट्स के बारे में समझते हैं। तो देखिए नोट्स को Import हम जब कर पाते हैं जब हम किसी फाइल में नोट्स बना लेते हैं और नोट्स बनाने के बाद उस फाइल को एक्सपोर्ट कर देते हैं, उसके बाद हम दूसरी फाइल में नोट्स को Import कर सकते हैं। तो चलिए मैं करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले हम इस फाइल में नोट्स बना लेते हैं। तो नोट्स देखो यहाँ पर ये नोट्स है देखो, तो देखो ये जो आई ड्रॉपर वाला टूल है उसके नीचे आपको मिलेगा नोट टूल, उसको आप ले लीजिए। अब नोट टूल करने के बाद अब जैसे क्लाउड है, क्लाउड के बारे में मुझे कुछ बताना है किसी को कि क्लाउड मैंने ब्रश से बनाए हैं। तो देखो यहां पर क्लिक करके मैं बता सकता हूं कि क्लाउड ब्रश से बनाई है। मैं लिख सकता हूं इसमें all these clouds are made by Photoshop brushes, ये मैंने लिख दिया, इसको मैंने क्लोज किया। अब देखिए मैं दूसरा एक नोट और बनाता हूं, मैं यहां पर बता देता हूं this colour is pure green, और मैं इसको क्लोज कर दिया। अब देखिए मैंने यहाँ पर दो नोट्स बना लिए इस फाइल के अंदर, पहला नोट्स दूसरा नोट। अब देखिए यहाँ पर ये जो नोट है इसको अगर आप देखना चाहते हैं तो इस पर डबल क्लिक करें। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे देखो ये यहाँ पर आगे के इस नोट में क्या लिखा हुआ है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये पता चल गया दूसरे नोट में क्या लिखा है, ठीक है। डिलीट करना चाहते हैं डिलीट कर सकते हैं और नोट्स में आगे पीछे करके देख सकते हैं, कितने भी नोट आप यहाँ पर बना सकते हैं। अभी मैं इसको क्लोज कर रहा हूं। अब क्लोज करने के बाद ये मुझे एक्सपोर्ट करने हैं नोट्स, तो ये एक्सपोर्ट आप पीडीएफ में भी कर सकते हैं। पीडीएफ में जब आप करेंगे तो पीडीएफ में बाकायदा इसको पढ़ा जा सकता है नोट्स को कि हमने क्या क्या किया हुआ है। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर फाइल में चलते हैं और यहाँ करते हैं सेव एज। सेव एज करने के बाद देखो यहाँ पर हमें मिलता है, देखो फोटोशॉप पीएसडी फाइल मिलती है एंड फोटोशॉप पीडीएफ मिलती है। तो हमने फोटोशॉप पीडीएफ कर ली और डेमो के अंदर हम इसमें सेव कर रहे हैं। देखो डेमो फोल्डर के अंदर मैं डेस्कटॉप पे गया और डेमो के अंदर मैंने इसको सेव कर दिया। तो ओपन हिल्स पीडीएफ है तो हमने इसको यही रहने दिया नाम और इसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद देखो ये पूछता है कौन से वर्जन में सेव करना है, तो मैंने कहा सबसे पुराने वर्जन में एक्रोबैट 5 के वर्जन में सेव कर दो और सेव पीडीएफ मैंने इसको कर दिया। अब देखो हम चलते हैं, इसको हम मिनिमाइज करते हैं और देखिए मिनिमाइज करने के बाद हम चलते हैं डेमो में। तो देखिए पीडीएफ फाइल यहाँ पर आ चुकी और इसको हम खोल लेते हैं एक्रोबैट रीडर में, यानी एडोब एक्रोबैट रीडर एक सॉफ्टवेयर होता है एडोब का ही, तो उसमें ही हम इसको खोल लेते हैं। डबल क्लिक करेंगे तो उसमें खुलेगी फाइल। तो देखो ये फाइल खुल गई।
अब देखो ये जो है यहाँ पर आप देखेंगे तो देखो इस पे आप इसके ऊपर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर लिखा रहा है all these clouds are made by Photoshop brushes, और देखो इसके ऊपर जाएंगे तो भी देखो यहाँ पर लिखा रहा है this colour is pure green. अब देखो यहाँ पर भी आपको ये समझ में आ रहा है कि इसमें कितने नोट्स बने हुए हैं। देखो यहाँ पर दोनों नोट्स यहाँ पर आ गए। अब देखो इस पर आप क्लिक करके भी यहाँ पर देख सकते हैं, देखो ये ऐसे कौन सा है इस तरह से, और इसके ऊपर जाकर भी इसे पढ़ सकते हैं। तो देखो हम पीडीएफ में कोई भी इंफॉर्मेशन जो हमने फोटोशॉप में डाली है नोट्स के थ्रू वो हम यहाँ पर पढ़ सकते हैं। मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ। अब देखिए ये फाइल हमारी पीडीएफ की यहाँ पर तैयार है। अब इसके अंदर जो नोट्स हैं वो हम Import कर सकते हैं अपनी फाइल में। वो कैसे करेंगे, देखो मैं इसको मिनिमाइज कर रहा हूँ और फोटोशॉप खोल लेते हैं। देखो यहाँ पर मैंने फोटोशॉप खोल ली। अब देखो ये नोट्स जो है इनको मैं डिलीट कर रहा हूँ। देखो यहाँ से मैं ये नोट्स है इसको डिलीट कर रहा हूँ, राइट क्लिक करके डिलीट, डिलीट ऑल नोट्स। ये देखो यहाँ पर नोट्स डिलीट हो गए। अब ये नोट्स मुझे किसी फाइल से Import कराने हैं, लेकिन वो पीडीएफ फाइल से Import होते हैं। तो देखो हम यहाँ पर चलते हैं फाइल में और देखो Import में जाते हैं और देखो यहाँ पर नोट्स, नोट्स Import करा सकते हैं। देखिए हमने नोट्स पे क्लिक किया और देखो ये पीडीएफ फाइल डेमो के अंदर है, इसको डबल क्लिक किया तो देखो वो नोट्स देखो यहाँ पर Import हो गए। आप किसी भी फाइल में Import करा सकते हैं। देखो इसमें Import हो गए। अब इसको डबल क्लिक करके देखें, देखो ये वही नोट्स हैं जो पीडीएफ फाइल के थे, वो उसको आप Import करा सकते हैं। इसी फाइल में नहीं, किसी भी फाइल में Import करा सकते हैं। बात समझ गए? तो नोट्स इस तरह से Import होते हैं। तो देखिए अगला ऑप्शन है यहाँ पर, देखिए ये है WIA Support. WIA Support क्या है, जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पर ये कहता है कि कोई कंपेटेबल डिवाइस होनी चाहिए। कंपेटेबल डिवाइस मतलब जैसे कि Camera हो आपका इससे अटैच कंप्यूटर से, या आपका स्कैनर अटैच हो, या कोई रीडर अटैच हो, तो वो अगर आपका अटैच है कंप्यूटर से तभी आप इसमें वो वहां से फाइलें ला सकते हैं। मैं अभी ना आपको अपने मोबाइल को कनेक्ट करके इसमें कुछ फाइलें लाकर दिखाता हूँ कैसे हम इसको करेंगे। तो मैं इसको क्लोज करता हूँ, ओके कर रहा हूँ। तो देखिए मैं इस मोबाइल को कनेक्ट करता हूँ अपने लैपटॉप से, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ किस तरह से हम इसमें Import कर सकते हैं इसमें से फाइलें। ठीक है, तो देखिए कनेक्ट करने के बाद इसमें तीन ऑप्शन आते हैं। देखिए पहला है चार्ज ओनली, दूसरा है देखो ट्रांसफर फाइल, और तीसरा है इसमें ट्रांसफर फोटोज। हम बीच वाला ऑप्शन करते हैं ट्रांसफर फाइल। ठीक है, हमने ट्रांसफर फाइल कर दिया और ट्रांसफर फाइल करने के बाद में अब देखिए हम यहाँ पर फिर से हम चलते हैं, देखो यहाँ पर फाइल में, और फाइल में जाने के बाद यहाँ पर हम करते हैं Import, Import WIA Support. जैसे ही हम Import WIA Support करेंगे, देखिए ये WIA Support के लिए देखो ये ऑप्शन खुल गया यहाँ पर। अब ये जो ऑप्शन खुला है तो सबसे पहले देखो पूछा है डेस्टिनेशन फोल्डर, मतलब जो फाइलें हम इसके अंदर से लेंगे मोबाइल में से वो कहाँ हमें सेव करनी है। तो देखो वो मैंने डेस्कटॉप के अंदर डेमो में ही है, यहाँ से मैंने डेमो लिया हुआ है। देखो ये डेस्कटॉप में, देखो डेस्कटॉप, और देखिए यहाँ पर डेमो, डेमो को मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पर है open required image in Photoshop. तो हम फोटोशॉप में ओपन जरूर करें इमेज को, उसके बाद लेंगे। तो हम करते हैं स्टार्ट। तो देखिए यहाँ पर वन प्लस एट्टी लिखा गया, ये मेरा मोबाइल का नाम है। और देखिए यहाँ पर मैं इसको ओके करता हूँ। तो देखिए जैसे ही हम ओके करेंगे कनेक्शन स्टेबलाइज करेगा और उसके बाद फाइल को खोलेगा। तो देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन खुल गया। अब देखो ये फोल्डर है, फोल्डर को हम डबल क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं कौन से फोल्डर में हमारे पास फोटोज़ हैं। तो ये मैंने फोल्डर ले लिया देखिए यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर Camera है, कैमरे पे डबल क्लिक करते हैं, देखो ये खुल जाता है। तो देखो ये थंबनेल से इसमें शो नहीं हो रहा है, तो हम डिटेल ऑन कर लेते हैं। डिटेल में देखो ये हमने इसी पे क्लिक किया तो देखो ये हमारे पास जो है फोटो आ गया। आ, देखो अभी इस फोटो को हम गेट पिक्चर करते हैं। गेट पिक्चर करने के बाद देखो ये फोटो हम यहाँ पर ला सकते हैं, किसी भी मीडियम से फोटो उठाया जा सकता है। तो ये जो फोटो है ये मेरे दोनों भाई हैं, एक मेरा भाई है, एक चचेरा भाई है, इसके इनके फोटोज हैं, हम कहीं घूमने गए थे साथ में। तो देखो गाइस इस तरह से हम डायरेक्ट फोटोशॉप के अंदर फोटो उठा सकते हैं किसी भी एक्सटर्नल डिवाइस से, जैसे स्कैनर है स्कैनर से उठा सकते हैं, Camera है उससे उठा सकते हैं, मोबाइल कनेक्ट कर लें, कुछ भी कनेक्ट करके आप डायरेक्ट फोटो उठा सकते हैं अपनी फोटोशॉप में, ठीक है। तो गाइज बस इस ट्यूटोरियल में इतना ही। कैसा लगा आपको ट्यूटोरियल? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और गाइज अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। तो गाइज अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए take care and bye bye.